खनियाधाना पुलिस को मुखबिर से सूचना मिली कि ग्राम कफार में सोनम ढाबा पर अवैध तरीके से शराब बेची जा रही है। नवागत थाना प्रभारी धनेंद्र सिंह भदौरिया ने एसडीओपी प्रशांत शर्मा को अवगत कराते हुए तुरंत एक टीम बनाकर मौके पर भेजी तो पुलिस को देखकर कफार पर सोनम ढाबा संचालक बलवीर लोधी ने भागने का प्रयास किया, पर पुलिस टीम ने घेरा बनाकर पकड़ लिया और ढाबे की तलाशी ली तो अवैध रूप से सात पेटी में 350 देशी प्लान शराब के क्वार्टर मिले, जिस पर आरोपी बलवीर से शराब बेचने का लाइसेंस जानना चाहा तो लाइसेंस नहीं मिला, जिस पर से आरोपी बलवीर लोधी सहित थाना लाया गया और चौबीस बटा दो का मामला दर्ज कर लिया गया। पूछताछ में आरोपी ने बताया कि मेरे द्वारा काफी समय से ढाबा पर अवैध तरीके से शराब बेचने का काम करता आ रहा है। फिलहाल पुलिस ने ढाबा संचालक पर चौंतीस बटा दो का मामला दर्ज कर लिया है और जांच की जा रही है। खनियाधाना से शिवकांत सोनी की रिपोर्ट।
गाँव में अवैध शराब के खिलाफ कार्रवाई की गई है, क्या कार्रवाई है?
माननीय पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा अवैध शराब, जुआ, सट्टा, आईपीएल और खनन माफियाओं के विरुद्ध एक अभियान चलाया जा रहा है। उसी अभियान के तहत हमको रात को एक सूचना मिली थी। उस सूचना की तस्दीक जब हमने की तो माननीय अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक महोदय और एसडीओपी साहब को के मार्गदर्शन में हमने जब वहाँ पर दबिश दी तो ये सोनम ढाबा था। सोनम ढाबा के पास के काउंटर पे सात पेटी अवैध शराब की वो रखे था, जिसका उस पर कोई लाइसेंस नहीं था और उनको बेच बेच रहा था। तो उसके विरुद्ध चौंतीस दो की हमने कार्रवाई की और चूँकि वो विवेचना में भी सहयोग नहीं कर रहा था तो उसे गिरफ्तार करके थाने पर लाए और अभी उसे माननीय न्यायालय पेश करेंगे।